ये कहानी एक छोटे से गांव के एक रहस्यमय जंगल की है, जिसे लोग चुप्पी का जंगल कहते थे। इस जंगल के बारे में कहा जाता था कि जो भी वहां गया, वह कभी वापस नहीं लौटा। गांव वालों ने जंगल के पास जाना भी छोड़ दिया था, लेकिन 20 वर्षीय अन्वेषा को इस जंगल के बारे में जानने की तीव्र उत्सुकता थी। एक दिन अन्वेषा ने जंगल में जाने का निर्णय लिया। उसने अपनी डायरी, एक टॉर्च और खाना साथ लिया। जैसे ही वह जंगल में प्रवेश करती है, उसे चारों ओर घना अंधेरा महसूस होता है। हवा में अजीब सी गंध थी और हर कदम पर ऐसा लगता था कि कोई उसे देख रहा है। चलते चलते उसे पुराने निशान दिखाई दिए, जो किसी इंसान के थे। ये किसके निशान हो सकते हैं? उसने खुद से पूछा। उत्सुकता उसे और गहराई में ले जाती है। थोड़ी देर बाद उसे एक टूटी हुई झोपड़ी मिलती है। अंदर जाकर वह देखती है कि वहां पुरानी किताबें और अजीब सी तस्वीरें रखी थीं। तस्वीरों में लोगों के चेहरे पर डर झलक रहा था। झोपड़ी से निकलते ही अन्वेषा को महसूस हुआ कि कोई उसका पीछा कर रहा है। उसने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था। तभी एक धीमी आवाज़ सुनाई दी, तुमने मेरी दुनिया में कदम रखा है, अब लौटना मुश्किल है। वह घबरा गई, लेकिन उसने खुद को संभालते हुए उस आवाज़ का पीछा करने का सोचा। आगे बढ़ते हुए उसे एक बड़ा पत्थर दिखा, जिसके पास एक दरवाज़ा जैसा आकार था। दरवाजे पर पुराने संकेत खुदे हुए थे, जिन्हें वह समझ नहीं पा रही थी। जैसे ही उसने दरवाज़ा छुआ, दरवाज़ा खुद ब खुद खुल गया। अंदर एक अंधेरी गुफा थी, जहां से हल्की रोशनी आ रही थी। गुफा के अंदर उसे एक आदमी मिला, जो कई सालों से वहां फंसा हुआ था। उसने बताया कि यह जंगल लोगों को अपनी ओर खींचता है और उन्हें कभी जाने नहीं देता। ये जंगल एक जिंदा रहस्य है, उस आदमी ने कहा। तुम यहाँ से बाहर तभी जा सकती हो जब तुम इसकी गुत्थी सुलझा लो। अन्वेषा को उस आदमी की बातों पर यकीन नहीं हुआ। उसने गुफा के अंदर छानबीन शुरू की। गुफा की दीवारों पर अजीब चिन्ह और कहानियां लिखी थीं, जो बताती थीं कि यह जंगल किसी प्राचीन शक्ति का हिस्सा है। तभी उसे गुफा के सबसे कोने में एक चमकता हुआ पत्थर दिखा। अन्वेषा ने उस पत्थर को उठाया, तभी पूरा जंगल जोर से गूंजने लगा। एक प्राचीन आत्मा प्रकट हुई और उसने कहा, ये पत्थर मेरी शक्ति का स्रोत है। इसे बाहर ले जाने की कोशिश मत करना, वरना पूरी दुनिया खतरे में पड़ जाएगी। अब अन्वेषा के सामने दो रास्ते थे, या तो वह पत्थर को वहीं छोड़ दे और जंगल में फंसी रहे, या इसे बाहर ले जाकर अपनी जान बचाए। उसने साहस के साथ आत्मा से कहा, मैं तुम्हारी शर्त मानने को तैयार हूँ, लेकिन मुझे और उन लोगों को जाने दो जो यहाँ फंसे हैं। आत्मा उसकी ईमानदारी से प्रभावित हुई और उसे और बाकी फंसे हुए लोगों को जाने दिया। अन्वेषा वापस गांव लौट आए, लेकिन उसने जंगल का रहस्य कभी किसी को नहीं बताया। इस घटना के बाद अन्वेषा समझ गई कि हर रहस्य को सुझाने की कोशिश करना जरूरी नहीं होता। कभी कभी कुछ बातें अनकही रहना ही बेहतर होता है।